Welcome to study IAS. दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं Norovirus के बारे में। देखिए, कोरोना वायरस था, वैक्सीन लगी, कम हो गया। Norovirus, Norovirus आ चुका है, केरल में पहला सिम्टम पाया गया है इसका। ओके, काफ़ी सारे केसेस हैं, काफ़ी सारे लोगों को ये Norovirus हुआ है। अभी इसके बारे में हम लोग को काफ़ी कुछ पता है, तो वही सारी बातें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। क्या सिम्टम है, कितना खतरनाक है, किन लोगों को ये जो है वायरस है ये हो सकता है, किन लोगों को ज़्यादा इन्फेक्ट करेगा, क्या बच्चों में ज़्यादा होने वाला है, बूढ़ों में ज़्यादा होगा, या फिर जो यंग ग्रुप है उसमें ये ज़्यादा फैलने वाला है। सब कुछ अपनी आज की वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं इन डिटेल, इसीलिए वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। और हम ये भी देखेंगे कि कितना खतरनाक ये हमें देखने को मिलेगा कि क्या ये कोरोना वायरस की तरह ट्रांसमिट होता है, हवा में फैल जाएगा क्या। अगर आप कह सकते हैं किसी इंसान को Norovirus है और उसने किसी ऑब्जेक्ट को छुआ और अगर उसी ऑब्जेक्ट को आपने छू लिया तो क्या आपको भी ये जो वायरस है ये हो जाएगा, क्या आप इससे इन्फेक्टेड हो जाएंगे? तो ये सभी सवालों के जवाब हम लोग अपनी आज की वीडियो में देख रहे होंगे, इसीलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आप लोग को इस, इसकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी। लेकिन उससे पहले Unacademy की तरफ से यहाँ पे आप सभी लोगों के लिए स्पेशल प्राइस वीक चल रहा है जो कि 10 से 17 नवंबर तक है। यहाँ पे आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा कॉम्बो पर। आपको यूज़ करना है UPSC कोड और तुरंत ये जो ऑफर है ये आपको अवेल हो जाएगा। जागृति अवस्थी जी, जिनकी यहाँ पे एयर टू आई है, ये भी Unacademy से बिलोंग करती हैं। दोस्तों, टॉप 20 में 7 रैंकर, टॉप 50 में 15 एंड ओवरऑल यहाँ पे 170 ज़्यादा बच्चों ने इस एग्जाम को क्रैक करा है Unacademy के साथ मिलकर। Unacademy प्रोवाइड करवाता है guidance from top educator, comprehensive test series, high quality के मटेरियल, डाउट क्लियरिंग सेशन होते हैं आप लोगों के लिए, और यहाँ पे कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज करंट अफेयर्स का भी होता है। और दोस्तों साथ ही साथ आप लोगों के लिए फ्री टेस्ट सीरीज है जो कि है अभियान डेली स्टैटिक क्विज 15 MCQ, T twenty daily current affairs है यहाँ पे 15 एमसीक्यू और Unacademy Combat 50 MCQ पे। अभी यहाँ पे आपका करंट अफेयर कॉम्बैट होने वाला है 14 नवंबर को। ओके, अभी आज ही के दिन ये आपको देखने को मिलेगा सुबह 11 बजे। यहाँ पे आप खुद को जाके एनरोल कर सकते हैं। और हमारा जो कोड है STUDY IAS, आप अगर यूज़ करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे एडिशनल 10% का डिस्काउंट जो है वो भी देखने को मिलेगा। अब बढ़ते हैं वीडियो में आगे और देखते हैं इस टॉपिक के बारे में कि ये जो Norovirus है ये क्या है और किस तरीके से ये जो है खतरनाक हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों बताता हूँ अभी कि ऐसा हुआ है कि केरल का जो यहाँ पे Wayanad district है उसके अंदर 13 लोग मिले हैं जिन्हें ये जो है वायरस है इसने इन्फेक्ट कर दिया है। ओके, यहाँ बताया जा रहा है जो patients हैं, जो स्टूडेंट हैं, veterinary college जो कि आप कह सकते हैं Pookode नियर ये 3 जगह पर है, वहाँ पे इसके काफ़ी सारे जो पॉजिटिव केस हैं वो पाए गए हैं 2 वीक पहले। ओके, और अभी यहाँ पे लगभग 13 लोगों को ये जो है वायरस इन्फेक्ट कर चुका है। state government ने यहाँ पे लोगों से बोला है कि वो भी किसी तरीके से जो जितने भी तरीके से यहाँ पे अपने आप को पूरे तरीके से vigilant रखें और यहाँ पे आप कह सकते हैं जितने मेजर्स वो ले सकते हैं, मतलब कि बचने के लिए उस वायरस को इन्फेक्ट ना हो, दूसरों तक ना पहुँचे, उसका जो स्प्रेड हो वो वायरस स्प्रेड ना कर सके कि और लोगों को ये बीमार ना कर पाए। तो इसके लिए भी यहाँ पे जो state government है केरल की, उसने लोगों को ये बातें जो हैं वो बोली हैं। उन्होंने बोला है कि पैनिक वगैरह ना हो, क्योंकि पैनिक जो सिचुएशन होती है वो काफ़ी ख़राब हमें देखने को मिलती है।
ये क्या है Norovirus? तो दोस्तों बेसिकली क्या है कि ये हर तरीके के जितने एज ग्रुप हैं उन लोगों को हो जाता है और इसमें आप कह सकते हैं काफ़ी सिमिलर है डायरिया और या फिर आप कह सकते हैं जितने भी यहाँ पे रोटा वायरस जो होते हैं उसकी वजह से जो डायरिया होता है उसका ये काफ़ी सिमिलर आप कह सकते हैं देखने को मिलता है। इसके अंदर जो है आपके कह सकते हैं काफ़ी सारे जो डिजीज़ आउटब्रेक हैं वो हमें देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपका हो गया जितने भी यहाँ पे क्रूज शिप होगी उसमें, और इसके नर्सिंग होम जो हो गए वहाँ पे भी इसके आप कह सकते हैं आउटब्रेक हैं, और आपका यहाँ पे जितने भी तरीके के डॉर्मिटरीज हैं वहाँ पे, और जो आपके क्लोज स्पेस हैं उन जगहों पे आप कह सकते हैं ये जो वायरस है ये काफ़ी हमें फैलता हुआ दिखाई देता है। क्या सिम्टम है इस वायरस के, ये जानना ज़रूरी है। देखिए इनिशियली क्या होता है, Norovirus जो है इसमें वॉमिटिंग होगी आपको या फिर डायरिया देखने को मिलेगा, और ये जो सिम्टम है ये भी आपको दिखते हैं एक से दो दिन के बाद जब ये वायरस आपको हो जाएगा। कुछ पेशेंट के लिए आप कह सकते हैं यहाँ पे उन्हें एब्डोमिनल पेन होता है, फीवर हो जाएगा, बुखार वगैरह, सिर दर्द होगा, उनका शरीर दर्द करेगा। इस तर-, इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो हमें देखने को मिलती है Norovirus के अंदर, मतलब कि ये बेसिकली उसके Symptoms हैं। और अगर एक्सट्रीम केस की बात करें, अगर बहुत ज़्यादा यहाँ पे आप कह सकते हैं लेट हो चुका है, अभी तक Symptoms नहीं आए, या फिर बहुत दिनों बाद आपने इग्नोर करते रहे अपने सभी Symptoms को, और तो ऐसा होगा कि आपको लास्ट में यहाँ पे डिहाइड्रेशन हो जाएगा और काफ़ी सारा जो फ्लूइड है आपकी बॉडी से वो निकल जाएगा। अब देखिए Treatment की बात है कि अगर क्या हमारे पास इसके Treatment है, क्या हम इससे बच सकते हैं, इसके लिए भी यहाँ पे बताता हूँ कि बेसिकली ये जो डिजीज़ है ये खुद का सेल्फ लिमिटिंग है, मतलब कि खुद से ये ख़त्म हो जाता है, इस तरीके की बातें हमें पता लगी हैं। और दोस्तों साथ ही साथ दोस्तों क्या होता है कि लगभग एक पेशेंट को नॉर्मली लगते दो से तीन दिन लगते हैं, लेकिन काफ़ी सारे लोगों में ऐसा है कि ये जो वायरस है, या फिर आप कह सकते हैं जो काफ़ी यंग हैं, या फिर आप कह सकते हैं जो ओल्ड लोग हैं, या फिर ऐसे लोग हैं जो कि माल नरिश्ड हैं, उन लोगों में जो कि आप कह सकते हैं जिनकी बॉडी इतनी ज़्यादा आप कह सकते हैं नहीं हैंडल कर पाएगी वायरस को, उन लोगों को क्या चाहिए कि उन्हें रेस्ट ज़्यादा करना है और हाइड्रेट रहता है, क्योंकि यहाँ पे पानी ज़्यादा लेने से ही ये जो वायरस है ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं आपके कंट्रोल में रहेगा और आप लोग इस पर कंट्रोल पा सकते हैं काफ़ी आसानी से। किस तरीके से ये जो Norovirus है ये फैल सकता है, ट्रांसमिट हो सकता है, तो देखिए काफ़ी ज़्यादा ये हाईली कॉन्टेजियस आप कह सकते हैं वायरस है, ये कहीं से भी फैल सकता है, चाहे वो फूड में हो, वाटर में हो, सरफेस में हो। और एक काफ़ी आप कह सकते हैं इसकी आप कह सकते हैं स्पेशल फीचर है, फीचर क्या बताऊं, एक काफ़ी ख़राब बात भी है ये, ओके, क्योंकि क्या होता है बेसिकली ये फैलने के जो तरीके होते हैं ये तो आपके ओरल से हो सकता है, ये आदमी बोलने से, और एक आदमी जो है वो काफ़ी सारे आप कह सकते हैं अलग-अलग तरीके से ये लोगों तक इन्फेक्ट करवा सकता है, और ये इसके खुद के काफ़ी अलग-अलग स्ट्रेन है, मतलब कि ये एक इंसान को बार-बार हो सकता है। अगर पहले भी इसको अगर मान लीजिए ए टाइप का हुआ है ये Norovirus, तो दोबारा ही उस इंसान को बी का भी हो सकता है, सी का भी हो सकता है, डी का भी हो सकता है, किस्मत खराब हुई तो ओके। तो इस तरह की बातें भी हमें देखने को मिलती हैं। Norovirus जो है वो आप कह सकते हैं रेजिस्ट करता है, काफ़ी सारे जितने भी आप कह सकते हैं डिसइंफेक्ट होते हैं, और इसके साथ साथ साठ डिग्री सेल्सियस तक ये खुद को हीटअप कर सकता है, मतलब कि सिक्सटी डिग्री तक ये जो है ये अलाइव रहेगा, मरेगा नहीं। इसीलिए दोस्तों यहाँ बताया जाता है कि काफ़ी सारे जो स्ट्रीमिंग फूड होते हैं आपके वो, या फिर आपके कह सकते हैं वाटर जिनमें आप कह सकते हैं क्लोरीन मिला रहता है, वो भी इस वायरस को किल नहीं कर पाते हैं।
मतलब कि बेसिकली क्या रहेगा, आप कह सकते हैं कि ऐसा वायरस है कि अगर आप लोग इसे हीट भी कर देंगे तो भी ये खत्म नहीं होगा। क्लोरीन वाटर जो होता है जिसे बताते हैं कि साफ कर देता है वो पानी को, तो उसमें भी ये खत्म नहीं देखने को मिलता है। और काफ़ी सारे ऐसे सैनिटाइज़र हैं, हैंड सैनिटाइज़र, जहाँ पे भी ये वायरस जो है वो खुद को सर्वाइव कर सकता है। काफ़ी ये कॉमन है। अब मैं बताता हूँ कि कितना कॉमन ये है जो Norovirus इन्फेक्शन है, कि कितनी जल्दी ये लोगों को हो जाएगा या नहीं होगा। तो देखिए यहाँ बताया गया है कि काफ़ी ज़्यादा जो है पैथोजन इंप्लीमेंटेशन देखा गया है इसके लिए, और जो इसके आउटब्रेक हैं वो होते हैं आपके गैस्ट्रो इंटेस्टिनल डिजीज़ पे, मतलब कि बेसिकली आपके स्टमक में, आपके इंटेस्टाइन में यहाँ पे जो सूजन है वो यहाँ देखने को मिलेगी। और ये सारी बातें बताई गई हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। जो यहाँ पे आपका U S centre for disease control and prevention है, उन्होंने ये कहा है कि आप कह सकते हैं हर पाँच में से एक व्यक्ति को जो कि आप कह सकते हैं एक्यूट गैस्ट्रो एंटी रिट्स के अंदर होता है वर्ल्ड वाइड, उसे Norovirus की वजह से ये आप कह सकते हैं बीमारी होती है। और लगभग यहाँ बताया गया है कि 685 मिलियन जो केसेज हैं एनुअली आते हैं, और उनमें से 200 मिलियन जो है वो बच्चों के केसेज होते हैं जिनकी उम्र पाँच साल से ज़्यादा है। और उनमें से आप कह सकते हैं पचास हज़ार जो बच्चे हैं वो हर साल मर जाते हैं डायरिया की वजह से, जो कि इस वायरस की वजह से होता है। मतलब कि अगर ये वायरस आपको होगा और आपको डायरिया हो जाता है तो यहाँ पे जो बताया गया है कि लगभग पचास हज़ार जो बच्चे हैं 685 मिलियन में से उनकी यहाँ पे जो मृत्यु थी वो यहाँ नोटिस करी गई थी। अब बात करते हैं कि किस तरीके से इसे प्रिवेंट किया जा सकता है या फिर क्या Treatment है इस Norovirus के। तो देखिए दोस्तों, बेसिकली यहाँ बताया गया है, बहुत सिंपल यहाँ पे प्रिकॉशन बताए गए हैं, जैसे कि आप लोगों को अपने हाथ साफ करते रहने हैं सोप से, अपने आप कह सकते हैं जब भी आप लोग किसी बच्चे का डायपर चेंज करते हैं तब भी आपको हाथ धोने हैं, सही तरीके से आपको थोड़ा हाइजीन रखना है, ओके, इस तरीके की बातें आप लोग को ध्यान रखनी है। और साथ साथ दोस्तों यहाँ बताया गया है कि जितने यहाँ पे डायग्नोस होते हैं real time reverse transcription polymerase chain होती है, उस रिएक्शन को तोड़ना है। अभी इस टाइम पे कोई भी तरीके की यहाँ पे जो वैक्सीन है वो इसके लिए अवेलेबल नहीं होती हुई हमें दिखाई देती है। और इंपॉर्टेंट है ये है कि हम मेंटेन कर सकें अपने अंदर हाइड्रेशन का एक एक्यूट फेज़, क्योंकि मैंने आपको बताया जैसे कि डिहाइड्रेशन हो जाता है लोगों को, ये आप कह सकते हैं Norovirus इन्फेक्ट करने के बाद तो प्रॉब्लम हो सकती है आप लोग को। तो आप लोगों को क्या करना है, अपने आप को हाइड्रेट रखना है, टाइम टू टाइम पानी पीते रहिए, जितना ज़्यादा लिक्विड आप कर सकते हैं अपने आप में उसको पीते रहिए, तो वो भी आपको यहाँ से काफ़ी कुछ जो है बचा सकता है। ओके, तो यही है पूरी वीडियो दोस्तों, जहाँ पे अभी आप लोग को पता लग गया होगा इस Norovirus के बारे में क्या है, किस तरीके से ये काम करता है, क्या आपको बचना चाहिए, क्या वैक्सीन वगैरह सारी चीज़ें आप लोग को पता लग गई होंगी। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day और पढ़ते रहिए।